तो फ्रेंड्स मैं मेगा स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद मेगा वाटक पर देखे हम लोग जो है आज जो टॉपिक लेकर के मैं आई हूँ आपके लिए वो कारक का टॉपिक लेकर के आई हूँ मैं स्टार्टिंग में ही बता देती हूँ कि मैं हिंदी यहाँ पर पढ़ाती नहीं हूँ आपको मैं केवल जो मैटर है वो उपलब्द करवाती हूँ क्योंकि ये जो matter है ये नवीन हिंदी व्याकरण एवं हिंदी रचना प्रबोच से लिया गया matter है और देखे इस सीधे question जो है वो read के paper में पूछे जाते हैं read के अलावा ही ये जो है matter वो आपके लिए first grade especially जो राजस्थान की जो भी vacancies है उनके लिए बहुत ही useful है देखे सीधे यहीं से जो questions है वो बनाए जाते हैं और जैसे हम इस matter को पढ़ेंगे आगे इसके examples वगरा जैसे से आप इस matter को पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा कि previous year के जो question paper है अगर किसी ने analyze किया हो उनको तो पता चलेगा कि वहीं से जो है question उनमें काफी सारे आपको देखने को मिलेंगे जो इस book से इसके study material से लिए गए हैं देखें जो मेरा आधार है हिंदी को यहां पर हिंदी का जो study material प्रवाइट करवाने का वो नवीन हिंदी व्याकरनेव रचना जो बुक पहले चलती थी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में और अब उसने बंद कर दी है उस book को मैंने आधार बनाया है इसके अलावा अगर additional वैसे तो क्या हो जो किया गया है वो मैंने क्योंकि दोनों books पड़ी है तो हिंदी रचना प्रवोध के अंदर जो matter है वो कम किया गया है तो जो मेरा आधार है वो पुरानी book है क्योंकि उसमें पूरा study material है जो complete form में दिया गया है इसलिए मैंने वो लिया है और जहां तक है कि मैं exercise जो questions होते हैं पाट्य पुस्तक के पीछे के वो तो दोनों ही books के करवाती हूँ इसके अलावा अगर हिंदी व्याकरने वरचना प्रवोध में additional कुछ दिया गया है जो अभी lettuce book है जो अभी चल रही है अगर उसमें कुछ additional information है तो वो भी आपको जो है मैं इनी में वीडियो में add करके और आपको provide करवा देती हूँ तो देखें आज जो मैं कारक चिन है वो लेकर क्याई हूँ जो friends मेरे साथ अभी अभी जुड़े हैं वो please मेरे चैनल को subscribe कर लें और bell icon है उसे आप प्रेस कर दें इसके लावा वीडियो को पूरा देखें और उसमें अपना कोई ना कोई reaction दें देखें या तो आप like करके ज जाएं इसके अलावा अगर कोई doubt हो आपको कोई question पूछना हो तो comment box में आपको comment कर सकते हैं मैं हर comment का जो है reply देती हूं आपको और जो भी friends आपके preparation कर रहे हैं प्लीज उन तक के channel share करें यहाँ पर continuous जो है आपको study करवाई जा रही है और जो लोग especially read के लिए preparation कर रहे हैं औ तो व्याकरण में पारिभाषिक यह एक पारिभाषिक शब्द है जब किसी संग्याय सरुनाम पद का संबंद वाक्य में प्रयुक्त अन्य पदों विशेशकर क्रिया के साथ किया जाता है तो उसे ही क्या कहा जाता है देखे उसे ही कारक कहा जाता है तो हम यहाँ पर हमने सबने कुछ पूछे हैं एक कारक चिंद मेंस्यतन निकालने के लिए कूछेला के अबसंगे दोटला क्रेंगे करके पूछेगा उसके लिए कॉला के के लिए ini यूज या तो एक यह देदेगा या फिर अंडर लाइन करके देदेगा कि यह जो चिन है उसमें चार ओप्शन्स डाल देगा कि करता का है कर्म का है अधिकरन का है या संबोधन का है इसमें से इसी तरीके से जो है questions आते हैं तो देखें आगे जो है मैं आपको बता देती हूँ कि जो विभक्ति है देखें कारक को प्रकट करने के लिए सं को sentence पढ़ते ही अगर यह समझ में आ रहा है कि कौन से चिन का इसमें प्रयोक किया गया है तो देखें बहुत आसानी से हम जो है answer जो है find out कर सकते हैं और इसमें जो matter दिया गया है देखें वो बहुत ही useful है आपके लिए क्योंकि आगे जो question paper आने वाला है उसके अंदर जो है इन दोनों books का जो matter है वो मैं यहाँ पर पढ़ा रही हूं मेरा Hindi पढ़ाने का कोई इरादा नहीं था लेकिन जो है काफी useful matter है देखें हिंदी जो है scoring होता है read के अंदर अगर Hindi और English अगर कोई अच्छा करके आ जाता है तो उसके 60 questions 60 out of 60 marks आने के chances रहते हैं इसलिए जो है मै वो study material मैंने आपको दिया है जो आपके सीधे जो है exam paper से संबंदित है मैं किसी guide को follow इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि जो examiner होता है वो authentic book में से paper बनाना पसंद करता है ना कि कोई एक particular guide या किसी coaching के notes को वो follow करता है तो देखें इसलिए जो है हम यहाँ पर इस matter को पढ़ रह जाली आ एट यहाँ हे गया है हिंदी में आठी प्रकार के जो hockey तरीघर करता करंशल्य संपरदाय अपादान संबंद दिकरर संबोधन और अधिकरण संबोनल जो यह जो है मैं इस मूं है इस कि चिन आपको बता देती हूँ आपको इसी तरीके से चरथिक करता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपाधान से प्रथक होने के अर्थ में संबंद काके की रारेरी नानेनी अधिकरण में पर पे आदी संबोधन हे अरे हो देखे आपको इसी तरीके से रटने पड़ेंगे इनके जो चिन्द है इनको आपको बिल्कुल टिप्स पर चार आपके जो है मतलब कारक का जो है नाम दे देगा और उसके अलावा जो है चिन्द उसके जो चार चिन्द बता देगा कि कौन सा इससे संबंदित है तो देखे इसी तरीके क्वेशन आएंगे अब देखे करता कारक को हम समझ लेते हैं देखे करता ने देखे ये जो चि नाम का वहरूप जो क्रिया करने वाले का बोथ कराता है और आप सभी को बता है क्रिया करने वाला जो होता है वो करता होता है अर्थात क्रिया करने वाले को करता कारक कहते हैं देखे मैंने अभी अभी explain कर दिया है करता कारक का जो विभक्ति चिन है वो ने है ने विभक्ति का प्रयोग ने विभक्ति का प्रयोग करता कारक के साथ केवल भूत कालीन क्रिया के होने पर होता है देखे ये चीज आपको अंटरलाइन कर लेनी है ये चीज अच्छी तरीके से देख लेनी है कि जब जो क्रिया है भूत काल में होगी केवल वहीं पर ने का प्रयोग होगा इस अब देखिए पढ़ता है जो है वो वर्तमान कालिन क्रिया है तो अभिशेक ने पुस्तक पढ़ता है इस तरीके से तो हो नहीं सकता तो जो कार्य कर रहा है वो अभिशेक कर रहा है और आपको पूरे सेंटेंस समझ में आ रहा है कि यह जो है यह करता कारक है क्रिया की जा रह तो इसलिए जो है आलोक ने यहां ने का प्रयोग हुआ है और यह जो ने हैं वो करता कारक्त चिन है तो देखिए ऐसा जरूरी नहीं है कि करता कारक चिन्द लगेगा अगर कोई भूत कालिन क्रिया है तो ने का प्रयोग करेगा अन्यता भविष्य कालिन और वर्तमान कालिन दोनों क्रियाओं के लिए वो क्या करेगा उसमें कोई विभक्ति चिन्द का प्रयोग नहीं करेगा क sentence देखते ही, हमको समझ में आ जाना चाहिए, किस बारे में पूछ रहा है, देखें, next जो सब्द पर कर्मकारक है, कर्मकारक का विभक्ति च cann को है, कर्मकारक शब्द सजीव हो तो उसके साथ को विभक्ति लगती है, निर्जीव कर्म के साथ नहीं लगती देखे, ये भी एक बहुत important line है, कि अगर सजीव है कारक यदि कर्म कारक जो है, वो सजीव है, यदि हमारा object architect जो है वह सजीव है तो तो लगेगा नहीं तो जो को विभक्ति है को चिन है उसका लोप हो जाएगा वह नहीं लगों जह से देखे राम ने रावन को मारा अब क्योंकि रावन जो है वह यहां पर क्या है करम है यानि का अब्जेक्ट है और मुषत इसलिए को का यूज हुआ अब देखें नंदू दूद पीता है अब यह दूद जो है यहाँ पर कर्म है जो पीने की क्रिया है उसका भार किस पर पढ़ रहा है दूद पर पढ़ रहा है दूद जो है object है लेकिन वो निर्जीव चीज थी इसलिए यहाँ पर ने का लोप हो गया देखें यह इस तरीके स से भी हो सकता था नंदू ने दूद पिया नंदू ने दूद पिया यह भी हो सकता था लेकिन जो है इस तरीके से अच्छा नहीं लगता तो नंदू दूद पीता है यह एक निर्जीव चीज है आप तो बस यह याद रख लें सजीव के साथ ने का यूज होगा और निर्जी जो है वो आपके साधन को बताता है कि किस साधन के द्वारा क्रिया की जा रही है तो देखे जोटसना चाकू से सबजी काट रही है अब जो चाकू से चाकू क्या हो गया साधन हो गया क्रिया करने का तो जो से है किसके द्वारा कार्य किया जा रहा है मतलब जो साधन है वो बताता है तो उसी को क्या कहा जाता है करण कारक यानि कि इसके जो होगा ये ये बताएगा जैसे पैन से लिखता है यानि कि लिख किस से रहा है पैन के द्वारा तो पैन क्या हो गया लिखने का एक साधन हो गया तो देखे फोर्थ है संप्रदान कारक के लिए के और के वास्ते अब देखे संप्रदान शब्द का अर्थ है देना वाक्य में करता जिसे कुछ देता है अत्वा जिसके द्वारा क्रिया करता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं देखें संप्रदान का अर्थ ही देना होता है यदि वाक्य में कोई चीज किसी के लिए दी जा रही है किसी को प्रवाइट करवाई जा रही है तो वहीं क्या हो जाएगा संप्रदान कारक हो जाएगा देखें संप्रदान कारक का विभक्ति चीनल के लिए होता है किन्तों जब क्रिया द्विकर्मी हो यानि के दो अबजेक्ट हो तथा देने के अर्थ में प्रयुक्त हो तो वहां को विभक्ति का को विभक्ति भी प्रयुक्त होती है देखिए अधिकतर तो जो इसका यूज होगा वो के लिए होगा लेकिन अगर double object यानि के दुई कर्मी हो दो object आ रहे हूं जहाँ पर दो कर्म आ रहे हूं तो वहाँ पर जो है को विभक्ती भी आ सकती है तो इसमें कर्ताने कर्म को करण से संप्रदान के लिए के साथ को का भी यूज़ हो सकता है तो को विभक्ती भी आप लिख सकते हैं लेकिन जो देने के अर्थ में प्रयोग किसके अर्थ में होगा देने के अर्थ में ना कि object आपको पता है कर्म में भी को विभक्ती थी लेकिन वो object को बता रही थी यानि के वो कर्म को बता रही थी कि जो क्रिया है वो किसके लिए हो रही है उस तरीके का कर्म बताया जा रहा था लेकिन जो संप्रदान है उसमें को का यूज दब होगा जब किसी को कोई चीज दी जा रही है तो देखे ये हम देख चुके थे संप्रदान कारख तो देखे आलो मा के लिए दवाई लाया अब ये के लिए शब्द देखते ही हमें समझ में आ जाना चाहिए मीनाक्शी ने कविता को पुस्तक दी अब देखे पुस्तक और कविता यहाँ पर यहाँ पर जो कर्म हो गए वो दो गए इसलिए जो है को चिंद का यूज हुआ है ना की के लिए तो देखे यह सेंटेंस तरीके से भी हो सकता था मिनाक्षी ने कविता के लिए पुस्तक दी ठीक है लेकिन यहाँ पर जो है sentence थोड़ा जच नहीं रहा है इसलिए यहाँ पर को का यूज हो गया तो देने के अर्थ में तो इसलिए को का यूज है आपको difference अच्छी तरीके से याद रखना है यदि कर्म को बता रहा है तो कर्म कारक है और यदि वो किस देने के अर्थ में प्रयुक्त हो रहा है को तो फिर जो है विबक्ति चिन संप्रदान हो जाएगा, अब देखें पांचवा देख लिए अपादान कारक, अपादान कारक में भी से का प्रयोग होता है, ठीक है करता ने कर्म को करण से, हमने पढ़ा था करण से, करण कारक में जो है से पढ़ा था, लेकिन यहाँ पर अप हो गया, उसके लिए जो से का यूज हुआ है, वो साधन के लिए यूज हुआ है, लेकिन यहाँ पर जो होगा, से का यूज होगा, से प्रथक होना, मतलब किसी भी इस्तिती से प्रथक हो जाने के अर्थ में होगा, देखें इसमें उधारन हम देख लेते हैं, देखें प्रथक होने के अर्थ में हो या दो चीजों के बीच में तुलना करने के अर्थ में हो तो वहां पर जो आएगा वहां पर से जो होगा अपादान कारक के लिए होगा ना कि करण कारक के लिए करण जो कारक है उसमें साधन बताया जाता है और अपादान कारक में जो से होता है उसमें परथक होने का अर्थ या फिर दो के बीच में तुलना करना बताया जाता है, तो देखे चटा जो हम देख लेते हैं, संबंद कारक यह बहुत आसान है, इसमें संबंद बताया जाता है, देखिए अजे की पुस्तक गुम गई है अजे की देखिए इसमें एक संबंद में जो चिन्द दिये हुए है वो काके की रारेरी या नानेनी दिये हुए है तो देखिए अजे की पुस्तक का संबंद अजे से है तो की चिन्द का प्रयोगरा तुम्हारा अब ये रा जो है य कि रा और ना यह तीनों जो हैं विभक्ति चिन्न और इनका संबंध बताया जा रहा है इसलिए संबंध कारक्ष हो गया देखें इसी तरीके से अधिकरण है अधिकरण में किसी भी चीज में में का यूज होगा पर याप मतलब किसी चीज के ऊपर जो भाव आएगा वो किसी वाक्य में प्रेवक्त संग्या सर्वनाम के जिस रूप में क्रिया के आधार का भोध हो देखिया में ऊपर का मतलब क्या है किसी चीज के आधार के ऊपर है ना इस तरीके का भाव आए तो वह अधीकरणकारक होगा उसे अधिकरन कारक कहते हैं इसमें जो विभक्ति चिन्न आएंगे वो आएंगे में पे पर आदी तो देखे पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं तो आकाश में आधार क्या हो गया आकाश हो गया और आकाश में उड़ रहे हैं मेज पर पुस्तक पड़ी है तो देखे पर जो है उस अगर शब्द आ जाएं तो यह जो बताएंगे वो अधिकरनकारक बताएंगे क्योंकि इसमें जो है यह तीनों ही शब्द किसी चीज का आधार बता रहे हैं अब देखें लास्ट जो है हमारा संबोधनकारक है बहुत ही सिंपल है इसमें हम किसी को पुकारते हैं जब संग्या पर लगाया जाता है या फिर कॉमा का यूजिक किया जाता है देखियлов में जो हुगा इसमें पुकारने से संबंदित हो अब देखे हे प्रभु प्रभु में पीछे विसमे वो तक चिन्न आ रहा है और आपको पता है कि पुकारने का चिन्न है रक्षा करो अरे अरे के पीछे जो है कौमा आ रहा है तो देखे इसमें जो है यह पुकारने को लेकर के बताया जाएगा इसमें किसी का संबोधन किया जाता तो वहीं पर देखे है ओ अरे जो है यह सब जो है आपके संबोधन कारक में आते हैं अब देखे इसमें जो लिख रहा है नीचे लास्ट लाइन विशेश करके के सर्वनाम में कारक साथ होते हैं इनका संबोधन कारक नहीं होता देखे जो सर्वनाम लिख रहा है यह गलत तक होने के अर्थ में संबंद काके की रारेडी अधिकरण में पर उपर आती संबोधन जो है वहां पर नहीं आता तो देखें वहां पर साथ कारक्चिन है और उनके हिसाब से सर्वनाम करा यह यहांपर जो आएंगे, वो है, समास आएगा यहांपर शब्द तो जो समास है, उसमें कारक साथ होते हैं, मैंने आपको समास पढ़ा दिया है, उसके अंदर जो जिन्होंने वीडियो नहीं देखें जाकर के देखें उसमें आपको पता चल जाएगा इसका संबोधन कारक नहीं होता है तो देखें यह अंडरलाइन करके बताया है यहाँ पर जो सर्वना में गलत छपा हुआ है मिस्प्रिंट हो गया होगा यहाँ पर जो आएगा स़वनाम की जगे वो समास आएगा तो देखें आज में आपके लिए कारक लेकर क्या आई थी इसके बाद जो हमारा इसमें। टौपिक बच जाएगा वू काल बच जाएगा देखियए और काल के बाद जो है हम जो है काल के बाद एसके जो है टॉपिक हमारे related जो टॉपिक हैं वो खतम हो जाएंगे और इसमें अभ्यास पुस्टिका यानि के दोनों अभ्यास पुस्टिकाओं के नवीन हिंदी व्याकरण और इसके अलावा हिंदी व्याकरण आयरे व्रचना प्रबोध इन दोनों तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करके जाएं धन्यवाद